परम सन्मानियो गुरू रूप गुरु खालसा सा संगजी वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फते एक बैरागी मादधा वैशनू सादू सी जो के शिरी गंगा जी दी यात्रानू जा रहा सी और उस दा नेम सी के पोजन उस प्रेमी दे करोंशकना जिसने गंगाजी दा इशनान कीता हो गए इस तरह अपना नियम नी बॉदा होया जाद गंगाजी दे पास पहुंचेया ताँ चार मील उरे ही रात पे आगई ओथे एक संतां दी कुटिया देखके ठैर गया जो के महान तात बेते पजनीक व्यक्ति सन इसने पुछगेश की तब गयर ही ओना दे आश्रम पर परशादा शकलिया और मन विच ख्याल किता के एता कई वेरां गंगाजी तों आई होए होणगे परशाद शकन उप्रंग सुबाविक ही बचन बिलास विच संता नो पुछण लगा के महराजी तुसी ता गंगाजी दे नेत इशनान करदे होगे अगे संता ने कहा के मैं ता आज तक गंगाजी दा इशनान कीता ही नहीं संता दी एक अल सुणके वैशनो सादनों बहुत ही दोख होया अते ओहो एसे विचार विच संता दी कुटिया छटके जान लई बाहर आ गया प्रंतु रादा समा होण करके किदरे जाना सकया और जागदा ही बैठा की वेखदा है के तेन गमवा काले रंगदिया आईया जो जल संता दी इशनान दा एक चले विच जमा होंदा सी उस विच ओना ने टुबा लाया ताद काले रंगतों सफेद रंगदा हो गया इह कौतक वेखके वैशनो सादू ने चकरित हो के पुछया के तुसी कौन हो तादोना ने केहा के असी तिन्ने ही गंगा जमना सुर्ष होती नदिया हाँ साड़े विच पापी पुर्षा ने इशनान कर करके आपने पापा नाल सारा रंग काला कर देता सी 181 संता दे पवित्र चर्ना नाड छूहे महान पवित्र जलविच इशनान करके स्वाच्छते सुन्दर हो गई यहां सो साड़ा एहे निता प्रतीदा नेम है एगल सुनद्या सार बैरा की वैशनेव दा संता पर द्रिड निश्चा हो गया के संता दी तोड़ी ही सारे तीर्था नाडों पवित्र है